स्वागत है फिर से आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप CorelDRAW में कैलेंडर, कस्टम कैलेंडर कैसे क्रिएट कर सकते हैं। CorelDRAW दो हज़ार बाईस में हमें कैलेंडर क्रिएट करने का बहुत ही उम्दा ऑप्शन मिला हुआ है, जिसके द्वारा हम CorelDRAW में अपने मन मुताबिक कैलेंडर की डिज़ाइन बना सकते हैं। तो आज का ये वीडियो हमारा बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम हमेशा लेकर आते रहते हैं। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए आपका और न समय लेते हुए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये CorelDRAW हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर जाएंगे टूल्स मेनू में, टूल्स मेनू, और वहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे स्क्रिप्ट, और स्क्रिप्ट के द्वारा हम पहुँचेंगे रन स्क्रिप्ट ऑप्शन पे। रन स्क्रिप्ट, ये हमारा रन स्क्रिप्ट का ऑप्शन आ गया। और यहाँ पर हम जाएंगे मैक्रो इन में और उसे ओपन करेंगे। और वहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा ऑल स्टैंडर्ड प्रोजेक्ट, उसे हम सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे हमें चार पांच ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें हमें कैलेंडर क्रिएट करना है। तो विजार्ड क्रिएट कैलेंडर ऑप्शन को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसे हम फिर यहाँ से रन बटन पे जाकर क्लिक कर देंगे। रन बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पर आप, आप देख सकते हैं कि आपको कैलेंडर क्रिएट करने का विजार्ड यहाँ पे ओपन हो गया है। इस विजार्ड में आपको पूरे कैलेंडर की सेटिंग करने का ऑप्शन मिल जाता है, अलग अलग ढंग के कैलेंडर बनाने का। आइए एक एक करके हम इसके बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं। यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन है ईयर, जहाँ से आप जिस ईयर का कैलेंडर क्रिएट करना है ईयर यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। तो हमें दो हज़ार तेईस का कैलेंडर बनाना है तो दो हज़ार तेईस का कैलेंडर ईयर हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको मंथ का ऑप्शन मिल जाता है, आपको जिस मंथ का कैलेंडर क्रिएट करना है उस मंथ को यहाँ पे आप सिलेक्ट करके उस उस मंथ का आप कैलेंडर बना सकते हैं। यदि आपको सारे मंथ का कैलेंडर चाहिए तो ऑल बटन पे क्लिक कर देंगे तो सारे मंथ का कैलेंडर यहाँ पे इस विजार्ड के माध्यम से क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन हमें मिलता है कैलेंडर लैंग्वेजेज। यहाँ पे इंग्लिश, English Canada, English U K, U S A, Danish, Dutch, Finnish और फ्रेंच भाषा में आप कैलेंडर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और वीक स्टार्ट का ऑप्शन आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं कि आपका कैलेंडर का वीक किस डेट से किस डे से स्टार्ट होगा। यहाँ पे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday है, तो डिफ़ॉल्टली संडे से ही हमारा डेट स्टार्ट होता है, तो इसे हम संडे ही रखेंगे। और यहाँ पे हॉलीडेज आप डिफाइन कर सकते हैं। ये बहुत ही स्पेशल ऑप्शन इस कैलेंडर विजार्ड में है, जिसके द्वारा आप मैनुअल हॉलीडेज यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। जैसे इसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हॉलीडे यहाँ पर हमने डिफाइन किया था जनवरी वन को न्यू ईयर का यहाँ पे ऐड किया था। और यदि हमें कोई नया हॉलीडे डिफाइन करना है तो यहाँ पर हम डे में यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हॉलीडेज का नाम टाइप कर देंगे और उसे ऐड बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मंथ जनवरी में फोर्टीन को मकर संक्रांति का हॉलीडे हमारा डिफाइन हो गया। इसी तरह बाकी मंथ के लिए भी आप यहाँ पर हॉलीडेज डिफाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर पेज का पूरा लेआउट डिफाइन करने का ऑप्शन मिल जाता है। ये डिफ़ॉल्टली भी ए फोर पे है हमारा पेज। लार्ज हेडर, यहाँ पर फ्रंट और टेक्स्ट का कलर और बाकी सारी चीज़ें, बॉर्डर और हाइट वगैरह सारी चीज़ें आप डिफाइन कर सकते हैं। और बॉडी का भी पूरा ये आप फॉर्मेटिंग यहाँ से मैनुअली कर सकते हैं, जैसे फॉन्ट साइज, टेक्स्ट, बॉर्डर, सारी चीज़ों का आप सेटिंग यहाँ से अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर देते हैं। सारी चीज़ों का सेटिंग आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। तो ये बहुत ही प्यारा सा ऑप्शन है जिसके द्वारा आप CorelDRAW में कैलेंडर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक्सपेंड बटन पे क्लिक करके देखते हैं, जूम हटा देते हैं। ये देखिए आपका ये पूरा कैलेंडर यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है जनवरी मंथ का। उसके बाद ये फेब, नवंबर दिसंबर तक का ये आपका कैलेंडर यहाँ पे शो कर रहा है। अब यहाँ पे जो लेआउट है, लेआउट को भी आप यहाँ पे इस तरह हम कर देते हैं। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस लेआउट को भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। Month large plus two small, दो मंथ का ऊपर में आपको मिल जाएगा। लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट में पूरे मंथ आ जाएंगे और सेंटर में मंथ जनवरी का कैलेंडर आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर बहुत सारे लेआउट दिए हैं, अपने रिक्वायरमेंट, अपने ज़रूरत के हिसाब से आप जैसा चाहें वैसी सेटिंग यहाँ पे, वैसा लेआउट यहाँ पर आप ले सकते हैं। छोटी साइज बड़ी साइज का डिपार्टली कई यहाँ पे लेआउट दिए हुए हैं। उस लेआउट के हिसाब से अपना कैलेंडर आप यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। टेबल कैलेंडर भी यहाँ पर आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हम पहले ही लेआउट पे अभी काम करते हैं। मंथ लार्ज, ये मंथ हमारा आ गया। और इसके बाद हमें सब कुछ सेटिंग करने के बाद सिर्फ जनरेट बटन पे क्लिक करना है। जब हम पूरी सेटिंग कर लेंगे तो हमें सिर्फ जनरेट बटन पे क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर finished generating the calendar option आ गया, उसे आप ओके करेंगे और आपका कैलेंडर यहाँ पे पूरा बन के तैयार हो गया। ये लास्ट पेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका मंथ जनवरी का कैलेंडर है। यहाँ पर हॉलीडे हमने फर्स्ट जनवरी के लिए डिफाइन किया था और फोर्टीन मकर संक्रांति के लिए किया था, तो यहाँ पर हॉलीडे भी हमारा यहाँ पे आ चुका है। इसी तरह आप बाकी डेट के लिए भी हॉलीडे यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। ये आपका पूरा कैलेंडर यहाँ पे बनके तैयार हो गया। तो आप इस मैक्रो कैलेंडर विजार्ड के माध्यम से CorelDRAW में बहुत ही आसानी से किसी भी ईयर का कैलेंडर तैयार कर सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा। तो एक नए वीडियो के साथ हम फिर मिलते हैं। Take care, bye bye.